और अब बात करते हैं उन्नीस सौ अट्ठासी में शुरू हुई Indo Count की। छिहत्तर सौ करोड़ रुपए के मार्केट कैप वाली Indo Count bedsheets, bed linen, कंबल बनाती है। अब कंपनी बेड लिनन में दुनिया की सबसे बड़ी कंपनियों में से एक है। हाल ही में कंपनी की सब्सिडरी ने Fluvitex USA में इक्यासी प्रतिशत हिस्सेदारी खरीदी है। अब कंपनी को इससे कितना फायदा होगा, कैसा फायदा होगा, इस पर हम मैनेजमेंट से विस्तार से बात करेंगे। साथ ही जो मौजूदा डिमांड ट्रेंड है, नए प्रोडक्ट लॉन्चेस हैं, विस्तार योजनाएं हैं, इन सब पर भी डिटेल में हम चर्चा करने वाले हैं। आइए जोड़ते हैं कंपनी के ईडी और CEO मिस्टर के के Lalpuria को। Mister Lalpuria sir, good afternoon, बहुत स्वागत है आपका Zee Business पे। सर, सबसे पहले तो ये जो आपका रिसेंट आपने एक्विजिशन किया है इक्यासी प्रतिशत का यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में, इसके बारे में हम समझना चाहेंगे सर, किस तरह की सिनर्जीज आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और आपकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी और यूएस के मार्केट में आपकी पकड़ इससे कितनी मजबूत होगी?
तो देखिए, ये एक हमारा स्ट्रेटेजिक मूव है। यूटिलिटी बेडिंग जो हम कहते हैं, जो पिलो है, क्विल्ट है, जो फील्ड प्रोडक्ट्स है, उसके तरफ हम मुड़ रहे हैं और ये स्ट्रेटेजी उसका पहला कदम है। तो ये कंपनी लेने से हमारी कंपनी को यूटिलिटी बेडिंग में एक प्लेयर समझा जाएगा और हमें इसमें काफी अपॉर्चुनिटी दिख रही है आगे। और ये जो हम बेडशीट सप्लाई करते हैं उसके साथ साथ में ये रिटेलर जो है पिलो, क्विल्ट और कंफर्टर जो फील्ड प्रोडक्ट है वो खरीदते हैं। तो ये कंपनी जो है एक बहुत बड़े एंकर कस्टमर के साथ जुड़ी हुई है और उन्होंने हमें चार साल के लिए कमिटमेंट दिया है, जो कि हमारा रेवेन्यू उससे करीबन 125 मिलियन के करीब का कमिटमेंट उन्होंने हमको चार साल का दिया है। आज के दिन ये जो जो फैसिलिटी है वो कोलंबस ओहायो में सिचुएटेड है और ये रनिंग कंपनी है और इसका प्रोडक्शन जो है आज के दिन चार पांच साल से ये लोग उनको सप्लाई कर रहे हैं और प्रॉफिटेबल कंपनी है। और आगे चल के जब हम इसकी पूरी क्षमता को यूटिलाइज करेंगे तो फुल कैपेसिटी यूटिलाइजेशन में हमें 50 मिलियन डॉलर का रेवेन्यू इससे नजर आ रहा है। इसमें हम थोड़ी बहुत एक्सपांशन की भी जगह जो है उसको हम अगर जोड़ेंगे तो हमारा रेवेन्यू करीबन 70 मिलियन की तरफ हो सकता है। तो ये एक इकाई जो है वो हमारा पहला कदम जो है यूएस मैन्युफैक्चरिंग की तरफ भी है और सेकेंडली जो यूटिलिटी बेडिंग में एक बड़े प्लेयर के पैमाने पे हम लोग आना चाह रहे हैं, उसका पहला कदम हमारा सक्सेसफुल लगता नजर आ रहा है। तो इससे हमारी कंपनी को न कि ही रेवेन्यू में जोड़ होगा, लेकिन इसमें प्रॉफिट प्रॉफिट मार्जिन भी जो है, जो करंटली पंद्रह प्रतिशत है, वो बढ़कर हमें सोलह सत्रह परसेंट जब ऑपरेशनल लेवरेज होगी तब उसमें बनता हुआ नजर आ रहा है।
सर उसमें कब से रिफ्लेक्ट करने लगेगा सर ये जो आप रेवेन्यूज की बात कर रहे थे?
ये एफ वाई ट्वेंटी सिक्स से जो फुल रेवेन्यूज आएंगे, इस जो अभी एक्विजिशन जो हमने अभी जो किया है, उससे हमें छह महीने का रेवेन्यू तो हमारी बैलेंस शीट में जुड़ेगा, जो करीबन पंद्रह एक मिलियन का हमें लग रहा है कि रेवेन्यू इस साल जुड़ेगा एफ वाई ट्वेंटी फाइव में, और अगले साल इसका पूरा रेवेन्यू हमें पचास मिलियन के ऊपर लगता नजर आ रहा है।
ओके। हम्म हम्म ओके सर, ये जो आपने एक्विजिशन किया है और जो ओवरऑल आप कैपेसिटी एक्सपेंशन की बात कर रहे हैं, इसे कैसे फंड किया गया है सर? और फिलहाल आपका करंट जो डेट लेवल है वो कहाँ पर है सर?
देखिए, हमारी कंपनी शुरू से ही काफी कंजर्वेटिव है डेट लेने में, और हमारी जो नेटवर्थ है दो हज़ार करोड़ की है और हमारा जो लॉन्ग टर्म डेट है वो केवल एक सौ पिचहत्तर करोड़ है। हम लोग डबल ए रेटेड हैं केयर और आइक्रा से, और ये जो अभी फंडिंग करेंगे ये हमें डेट और इक्विटी जो है हम दोनों लेंगे, इंटरनल अक्रूअल से भी करेंगे और थोड़ा बहुत डेट भी हम लोग करेंगे इसमें, इससे फाइनेंस इसको करेंगे।
ओके ओके सर, अगर आप मुझे बता सकें, आपने जैसे कहा कि यूटिलिटी बेडिंग इसमें आपकी पकड़ और ज़्यादा मजबूत हो जाएगी, सर इसका अभी ओवरऑल मार्केट कितना बड़ा है और आपका शेयर इसमें कितना बड़ा है सर?
देखिए, ये ही एक सबसे बड़ी चीज है जानने की कि ये यूटिलिटी बेडिंग जो पिलोज और क्विल्ट की है, ये शीट्स की जैसे 4.5 बिलियन एट रिटेल जो यूएसए में होम टेक्सटाइल का केवल शीट सेट का मार्केट है, उतना ही बड़ा ये चार बिलियन डॉलर का टारगेट मार्केट है।
हम्म हम्म
और इसमें आज तलक जो है वो चाइना डोमिनेट करता था, और अब ये जो यूएस कंपनीज जो चाइना से इंपोर्ट करके शेल्फ इसमें वहां फिलअप करके सप्लाई करती थी, और ये एक मेजर डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस है कि क्योंकि ये हल्का होता है प्रोडक्ट और इसके डिस्ट्रीब्यूशन में डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर के रिटेलरों के नजदीक होना पड़ता है, तो इसीलिए ये जो, जो हमें लग रहा है कि इसके अंदर में जो हमारी जो मजबूती इससे आएगी कि हम चार बिलियन डॉलर के टारगेट मार्केट की तरफ मुड़ जाएंगे। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि हमारी कंपनी बेड लिनन में फोकस्ड है और बेड लिनन में हमने सात वर्टिकल क्रिएट कर दिए हैं, डाइवर्सिफाई किया है।
हम्म हम्म
तो जैसे शीट सेट हम पहले कमोडिटी जो सप्लाई करते थे और आज भी कर रहे हैं, अब आगे चल के जो फैशन बेडिंग जो कि साढ़े पांच बिलियन डॉलर का टारगेट मार्केट है, यूटिलिटी बेडिंग जो चार बिलियन का टारगेट मार्केट है, इंस्टीट्यूशनल बेडिंग जो डेढ़ बिलियन डॉलर का टारगेट मार्केट है, ई कॉमर्स जो 22 प्रतिशत है अपने पूरे होम टेक्सटाइल में, जो ब्रांडेड मार्केट है जहाँ पे हम आज तक काम नहीं कर रहे थे प्रीमियम और ब्रांडेड सेगमेंट में, और जो डोमेस्टिक मार्केट हमारे जो हिंदुस्तान में जो अभी इकोनॉमी बढ़ रही है, तो ये सात वर्टिकल पे हम काम कर रहे हैं और यूटिलिटी बेडिंग इनमें से एक है।
ओके हम्म
तो ये अपने आप में एक बिजनेस है और इससे हमें लग रहा है कि आगे चल के हमें तीन साल में इसमें काफी एक बड़े प्लेयर के भूमिका में हम रोल अदा करेंगे इसका, और काफी हम इसमें आगे बढ़ रहे हैं जिसमें हमको काफी अपॉर्चुनिटी दिख रही है।
हम्म। हम्म। हम्म ओके सर, अगर आप मुझे एक ब्रेकडाउन दे पाए अभी आपके क्विल्ट्स एंड बेडिंग सेगमेंट का in terms of revenue sir.
हमारे आज के दिन हमने चार साल से ये जो यूटिलिटी, फैशन और इंस्टीट्यूशनल बेडिंग में कदम रखा था पहले, आज हमारा 20 प्रतिशत रेवेन्यू जो है इन तीन जो कैटेगरी जो है उससे आ रहा है। और हमने ये प्लान किया है कि हम आगे चल के जो हमारी इंक्रीज रेवेन्यू में इसका 30 प्रतिशत तक इसको ले जाएँगे, जो हमें आशा है कि हम कर पाएँगे।
सर, हाल फिलहाल में कॉटन प्राइसेस का ट्रेंड आप कैसा देख रहे हैं? और साथ ही मैं ये जानना चाहूँगी इंडियन कॉटन इंडस्ट्री जिस तरह के फिलहाल हम अपडेट्स और न्यूज़ आता हुआ देख रहे हैं, किस दिशा में जाती दिख रही है, और पर्टिकुलरली आपकी कंपनी कितना आपकी ज़रूरत डोमेस्टिक प्रोडक्शन से पूरी हो जाती है और कितना आपको इम्पोर्ट करना पड़ता है सर?
देखिए, इंडिया में कॉटन की सिचुएशन काफी अच्छी है, काफी अच्छा क्रॉप हुआ है और इस साल अभी मानसून भी बहुत अच्छा हुआ है, जिससे हमें आशा है कि जो हमारे कॉटन की जो रिक्वायरमेंट है वो काफी हद तक यहीं से पूरी हो जाएगी। और हम लोग पूरा इंडियन कॉटन ही यूज करते हैं, केवल जो थोड़ा बहुत ब्रांडेड कॉटन है जैसे सुपीमा कॉटन हुआ यूएसए का, इजिप्शियन कॉटन हुआ, कोई ऑर्गेनिक कॉटन हुआ, वो हमें जब बायर कहते हैं कि भाई वो उनको ब्रांडेड कॉटन को प्रमोट करना है तो हमको वो थोड़ा बहुत इंपोर्ट करना पड़ता है, जो कि दो तीन चार प्रतिशत से ज्यादा नहीं होता है। हम केवल इंडियन कॉटन यूज करते हैं और अभी इंडिया ने भी अपना कस्तूरी ब्रांड लॉन्च किया है, जिसमें हम भी जो है इसमें काफी वर्किंग कर रहे हैं कि भाई किस तरीके से हम कस्तूरी कॉटन को इसको आगे बढ़ाएँ और इंडियन ब्रांड का भी नाम करें। और हमारी जो कंपनी है वो कॉटन में अच्छी खरीदारी करती है, जो तीन महीने का सीजन का विंडो होता है उसमें हम पूरे साल का कॉटन लेके रखते हैं ताकि हम सप्लाई चेन को सिक्योर कर सके। हम हमारे बायर को ये दिखाना चाहते हैं कि भाई हमने जो कमिटमेंट किया उसको हम पूरा करते हैं, तो रॉ मटेरियल हम उसका लेके रखते हैं, न कि उसमें हम जो है हेज हेज नहीं करते, ऐसी कोई पोजीशन नहीं छोड़ते हैं ऑर्डर बुक पोजीशन के हिसाब से।
मिस्टर Lalpuria सर, मैं आपसे समझना चाहूँगी, मार्जिन हम देख रहे हैं वाई वाई आधार पर, जो आपका लेटेस्ट क्वार्टरली मार्जिन मेरे सामने है उसमें वाई वाई आधार पर थोड़ा डिक्लाइन है और पिछले कुछ क्वार्टर्स के मैं आपके मार्जिन देख रही थी तो स्टेबल टू नेगेटिव है सर। आगे जाके मार्जिन को लेके क्या प्लान है सर, क्या आउटलुक है?
देखिए, हमने ऑलरेडी गाइडेंस दिया हुआ है कि 16 से 18 प्रतिशत का जो मार्जिन जो है एफवाई 25 में बना रहेगा और मेरे कॉन कॉल पे भी मैंने उसको फिर दोहराया है कि ये मार्जिन हम ट्रैक पे है। हम जो 16 से 18 प्रतिशत का जो मार्जिन हमने दिया हुआ है वो ट्रैक पे है।
सर, फ्रेट कॉस्ट में जिस तरह की वृद्धि देखने को मिली है और शिपिंग कंटेनर्स का शॉर्टेज है, क्या इसका आपके बिजनेस पे, एक्सपोर्ट बिजनेस पे कोई इम्पैक्ट दिख रहा है?
ये दिख रहा है जी, थोड़ा बहुत तो दिख रहा है। हम लोग एक लार्ज प्लेयर है तो हमारे जो रिलेशनशिप है शिपिंग कंपनियों से अच्छे हैं और हमारा काफी एक्सपोर्ट होता है यूएस से, तो हम काफी सालों से जो कर रहे हैं उससे दिक्कतें तो है इसमें जो, क्योंकि इसका कॉस्ट काफी बढ़ गया है। लेकिन 70% जो हमारा बिजनेस है वो एफओबी टर्म्स पे है, तो वो जो यूएस रिटेलर्स या और जो यूरोप के रिटेलर्स है जो बाई करते हैं वो एफओबी टर्म्स पे करते हैं, तो वो उनके खाते में जाता है। लेकिन फिर भी इसका इम्पैक्ट है हमारे बिजनेस पे, थोड़ा है, और हम चाह रहे हैं कि भाई ये धीरे धीरे थोड़ा इसका जियोपॉलिटिकल सिचुएशन जैसे जैसे रिलीज हो तो ये अगर कम होता है तो उससे हमें काफी हद तक उससे फायदा मिलेगा।
Alright mister Lalpuria sir, thank you so much आज हमारे साथ जुड़ने के लिए, कंपनी के रीसेंट एक्विजिशन की डिटेल्स देने के लिए एंड ऑफ कोर्स बताने के लिए कि आगे किस तरह की ग्रोथ आउटलुक हम कंपनी से एक्सपेक्ट कर सकते हैं।